नमस्कार मैं हूँ सुखरती रोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है सिंगर अदनान सामी ने हाली में अपनी लेटिस्ट फोटो शेयर कर लोगों का ध्यान अपनी और खीश लिया था उनका ट्रांस्फरमेशन और ग्रूमिंग देखकर लोगों को यकीन ही नहीं हो रहा था कि वो ही गोल मटोल अदनान सामी है इन फोटोज में अदनान अपनी पत्नी और बेटी के साथ नज़राए पर कि आपको मालूम है कि अदनान का एक बेटा भी है जो पाकिस्तान में रहता है अदनान सामी ने 1993 में हीना फिल्म की खुबसूरत अदाकारा जेबा बख्तियार से शादी की थी दोनों का एक बेटा है अदनान सामी खान बदकिस्मती से अदनान और जेबा की शादी चल नहीं पाई और उन्होंने तीन साल बाद तलाक ले लिया तलाक के बाद अदनान अपनी मा जेबा के साथ पाकिस्तान में ही रहने लगे और यहीं उनकी परवरिश भी हूँ वैं अदनान के बश्पन की कुछ तस्वीरे देखे तो वो काफी क्यूट और चबी हुआ करते थे उन्हें देख अदनान की पुरानी फोटोज यादा जाएंगी वैसे अजान अब हैंसम हंग बन चुके हैं और काफी हद तक अपने पिता अदनान सामी जैसे ही दिखते हैं अजान सामी पाकिस्तान के जाने माने अक्टर, सिंगर, प्रोड्यूसर और डिरिक्टर है उन्होंने कई सूपर हिट गाने गाए और प्रोड्यूस भी किये अजान संगीत प्रेमियों का दिल लूटने के बाद एक्टिंग में भी अपनी किस्मत आजमा चुके हैं सजल, अली और युमना जैदी के साथ उन्होंने इश्के ला ड्रामा से एक्टिंग डिब्यू भी किया था मैं करियर में अजान की किस्मत हमेशा चमकी है कुछ ऐसी ही किस्मत उनकी लव लाइफ में भी रही अजान ने साल 2014 में महज 20 साल के उम्ड में अपने बच्पन के प्यार से शादी की उनकी पतने का नाम सोफिया बिलगरामी है अजान और सोफिया आज दो बच्चों के पेरिंस हैं अजान अकसर अपनी बेटी और बेटे के साथ पोटो शेयर करते रहते हैं वह पिता अजान संग अजान की रिष्टे की बात करें तो इस पर अजान ने एक दफ़ा एंटिव्यू में कहा था कि कभी कभी ऐसा दिन होता है जब लोगों का रियक्शन बड़ा दिल्चस्प होता ये जान कर कि अजान कर कि अजान सामी मेरे पिता है उन्होंने अपने लिए कुछ फैसले किये उन्हें कहा रहना है और कौन से देश को अपना घर कहना है मैं उस बात का संबान करता हूँ पर मैं घर जाना चाहता हूँ ये मेरा फैसला और पाकिस्तान बेकाम करने का फैसला करता हूँ मैं भारत में रहा हूँ, अपने टीनेज के कई साल वहां बिताए हैं वही पिता के संग रिष्टों पर अजान कहते हैं, हमारा बहुत ही परखा वरिष्टा है मेरे परवरिष मा के पास हुई, तो मेरा और उनका रिष्टा दोस्त की तरह है वह ऐसे शक्स हैं जुनके पास मैं सला लेने जा सकता हूँ, कभी-कभी हम महिनों बात नहीं करते हैं, तो बस लंबी बात चलती है उमेद करती हूँ कि आपको भी ये वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें